तो नमस्कार दोस्तों, आज के टॉपिक में जो वीडियो लेकर के आया हूँ, आज हमारा जो टॉपिक है, आज हम लोग जो समझाने वाले हैं कि हमारे पास कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है जो MediaTek CPU, यदि हमारे पास कोई भी मोबाइल फ़ोन आएगा उस मोबाइल फ़ोन के अंदर MediaTek CPU लगा होता है तो MediaTek CPU वाले मोबाइल फ़ोन को हम लोग कैसे फ़्लैश करते हैं उसका तरीका दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे। कि कोई भी मोबाइल फ़ोन जो ऐसा मोबाइल फ़ोन आ रहा है, चाहे ओप्पो का मोबाइल फ़ोन हो, चाहे वीवो का मोबाइल फ़ोन हो, चाहे टेक्नो का मोबाइल फ़ोन हो, या लावा का मोबाइल फ़ोन हो, इन्फिनिक्स का मोबाइल फ़ोन हो, आईटेल का मोबाइल फ़ोन हो, कोई भी ऐसा मोबाइल फ़ोन आता है जिस मोबाइल फ़ोन के अंदर यदि MediaTek CPU लगा होता है, MediaTek कंपनी का CPU लगा होता है, तो उस कंपनी के मोबाइल फ़ोन को हम लोग कैसे फ़्लैश करेंगे या उस मोबाइल फ़ोन में हम लोग सॉफ्टवेयर कैसे डालेंगे, उसका तरीका दोस्तों हम लोग जानेंगे। मतलब टोटल आप ये बात कह सकते हैं कि MediaTek CPU वाले मोबाइल फ़ोन में हम लोग सॉफ्टवेयर कैसे करेंगे उसका तरीका हम लोग समझेंगे। सबसे पहली बात क्या है, आपके पास कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है तो आप सबसे पहली बात क्या करिए, GSM Arena से मोबाइल फ़ोन का CPU find करें। GSM Arena से ये पता कर लें कि मोबाइल फ़ोन में कौन सा CPU use होने वाला है। जब आपको CPU पता चल जाएगा तो MediaTek मोबाइल फ़ोन को फ़्लैश करने के लिए हम लोग दोस्तों SP फ़्लैश tool का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? SP फ़्लैश tool का प्रयोग करते हैं। या UMT में अगर आप चले जाएंगे तो UMT में MediaTek का जो सॉफ्टवेयर आता है वर्जन 2, इसका हम लोग क्या काम करते हैं, उपयोग करते हैं। उसके बाद यदि आपके पास MediaTek CPU का मोबाइल फ़ोन आता है, वहां पर फाइल की बात आती है। जब आप फ्लैश फाइल को इंटरनेट से डाउनलोड कर लेंगे, फ्लैश फाइल डाउनलोड करने के बाद इसके अंदर जो फाइल लोड होती है वो एंड्रॉयड MT.scatter, कौन सी फाइल लोड होती है भैया? Android MT.scatter। इस फाइल को हम लोगों को क्या करना होता है, लोड करना होता है। जैसे इस फाइल को लोड करते हैं, फाइल लोड करने के बाद पूरी फ्लैश फाइल हमारे उठ करके हमारे सिस्टम में लोड हो जाती है। उसके बाद आप अपने सॉफ्टवेयर को रन करा देते हैं। जब सॉफ्टवेयर को रन करा देते हैं, सॉफ्टवेयर रन करने के बाद फोन कनेक्ट कराते हैं। फोन क्या करते हैं, फोन कनेक्ट कराते हैं। जब आप मोबाइल फ़ोन कनेक्ट कराएंगे तब आपके मोबाइल फ़ोन में फ्लैशिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से जो ऐसे मोबाइल फ़ोन आते हैं तो MediaTek CPU का मोबाइल फ़ोन को हम लोग यहाँ पर जाकर के इस तरीके से मोबाइल फ़ोन को क्या कर पाते हैं, फ़्लैश कर पाते हैं। तो दोस्तों आज का टॉपिक जो हमारा होने वाला है, मैं आपको SP फ़्लैश tool से भी फ़्लैश करके दिखाऊंगा और UMT dongle के माध्यम से भी मोबाइल फ़ोन को फ़्लैश करके बताऊंगा। इन सब चीज़ों के बारे में मैं आपको सॉफ्टवेयर डालने का तरीका आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों मेरा नाम RAGHVENDRA और मैं E-TECH INSTITUTE Kanpur से बात कर रहा हूँ, जहां पर आपको मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप इस तरीके से रिपेयरिंग के टेक्निकली कोर्स सिखाए जाते हैं। ये सब जो वीडियो मैं लेकर के आया हूँ ये सारे हमारे फ्री ट्यूटोरियल वीडियो हैं, इन्हें हम फ्री ट्यूटोरियल वीडियो कहते हैं।
इन वीडियो के माध्यम से आप मोबाइल फ़ोन में फ्लैशिंग कैसे करेंगे, सॉफ्टवेयर कैसे करेंगे, उसका तरीका हम लोग जानेंगे। जैसे आज दोस्तों मैंने आपको इसी लैपटॉप के अंदर मैंने MediaTek CPU के अंदर, जैसे हमारे पास टेक्नो का मोबाइल फ़ोन आता है, हम लोगों ने उसमें सॉफ्टवेयर किया था टेक्नो BB4K जो मोबाइल फ़ोन आता है, उस मोबाइल फ़ोन के अंदर हम लोग फ्लैशिंग करने वाले हैं, उस मोबाइल फ़ोन के अंदर सॉफ्टवेयर करने वाले हैं, उसका तरीका आज मैं आपको समझाने वाला हूँ कैसे आप करेंगे। जो ये वीडियो का अगर आपने तरीका देख लिया तो इसके माध्यम से आप कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है, चाहे वो वीवो का हो, MI का हो या टेक्नो हो, इन्फिनिक्स हो, किसी भी कंपनी का मोबाइल फ़ोन हो, लेकिन वो मोबाइल फ़ोन ओप्पो रियलमी में नहीं होना चाहिए, क्योंकि ओप्पो रियलमी के अंदर हमारी OFP file चलती है या उस फाइल को हम लोग कन्वर्ट करके भी हम लोग MT scatter में डाल सकते हैं, वरना OFP file को फ़्लैश करने का डायरेक्ट ऑप्शन दिया होता है। मैं आपको उसके बारे में आगे वीडियो लेकर के आऊँगा, लेकिन फिलहाल आज मैं जो टॉपिक में वीडियो लेकर के आऊँगा MediaTek के ऊपर लेकर आ रहा हूँ। और फाइल जो हम लोग लोड करने का तरीका सीखने वाले हैं, एंड्रॉयड MT.scatter file को लोड करने का तरीका हम लोग सीखने वाले हैं। तो सबसे पहली बात, जैसे मान लिया मेरे पास टेक्नो का मोबाइल फोन आ जाता है तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, गूगल पे जाना पड़ेगा। जब हम लोग गूगल पे चले जाएंगे तो गूगल पे जाने के बाद यहाँ पर हमने सर्च किया टेक्नो BB4K model name. जैसे आप यहाँ लिख के आते हैं तो ये टेक्नो का लिख करके आता है। इसके बाद Tecno Spark Go GSM Arena ऐसा करके सर्च करेंगे तो इस मोबाइल फ़ोन की इंफॉर्मेशन खुल जाती है। ये देखिए, अब यहाँ पर आप जाएंगे, जब आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर प्लेटफॉर्म में जाएंगे। तो सबसे पहली बात दोस्तों, आपको क्या पहचानना होता है, आपको ये उसका प्लेटफॉर्म देखना होता है। प्लेटफॉर्म के अंदर सबसे पहली बात चिपसेट देखना होता है। इसके अंदर जो चिपसेट लगा हुआ है वो MediaTek का चिपसेट लगा है। किसका लगा हुआ भैया? MediaTek का CPU लगा। तो MediaTek का CPU को फ़्लैश करने के लिए या तो आप SP flash tool का यूज करेंगे या UMT version 2 आप इस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करेंगे। जब आप इस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करेंगे तो इसके माध्यम से जो भी मोबाइल फ़ोन आएंगे उस मोबाइल फ़ोन की क्या कर पाएंगे, फ्लैशिंग कर पाएंगे। तो दोस्तों आज हम लोग समझने वाले हैं कि टेक्नो का मोबाइल फ़ोन आते हैं, उस मोबाइल फ़ोन को कैसे फ़्लैश करेंगे उसका तरीका जानेंगे। उसके लिए हम लोग चलते हैं सबसे पहली बात हमने कंप्यूटर स्क्रीन पर। देखिए, अब सबसे पहला काम क्या करना है आपको, ये देखें, जिसे देखेंगे तो मेरे पास टेक्नो स्पार्क गो ये हमारे पास फाइल ऑलरेडी पड़ी हुई है। इस फाइल को हम लोग क्या करेंगे, ओपन करेंगे।
जैसे इस फाइल को ओपन करेंगे तो इसमें से अगर आप जाएंगे किसी भी एक फाइल पे क्लिक करेंगे, इसको बोलते हैं सेलेक्ट करना। उसके बाद यहाँ पर empty.scatter पर क्लिक करेंगे। empty.scatter यहाँ पर आप फाइल MMMM ऐसे करके सर्च करेंगे। अगर यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर देखिए इस फाइल को लोड करना होता है। ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि फाइल लोड करते समय आपको कोई प्रॉब्लम ना आए और आप फाइल को पहचान सकें। इस फाइल को आपको क्या करना है, लोड करना है। ज़्यादातर लोगों को यही पहचान में नहीं आते, यार इतनी सारी फाइलें, यार कौन सी फाइल को लोड किया जाएगा। तो आप कौन सी दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, एंड्रॉयड empty.scatter, इस फाइल को आप क्या करने वाले हैं, लोड करने वाले हैं। जब इस फाइल को लोड करेंगे तभी आप मोबाइल फ़ोन में से फ्लैशिंग कर पाएंगे, क्योंकि इसी फाइल के माध्यम से हमारा पूरा मोबाइल फ़ोन फ्लैश होने वाला है, सॉफ्टवेयर डलने वाला है। आप देखिए इस सॉफ्टवेयर को हम लोग क्या कर देते हैं, क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद सबसे पहला तरीका मैं आपको बताता हूँ, डोंगल जो ऐसे स्टूडेंट है जिनके पास डोंगल है, उस डोंगल के माध्यम से मोबाइल फोन में सॉफ्टवेयर कैसे डालेंगे। सबसे पहली बात क्या करना है, आपको अपने सिस्टम में डोंगल को इंसर्ट करना है। जैसे आप अपने कंप्यूटर में डोंगल लगा देंगे तो डोंगल लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, डोंगल लगाने के बाद जितने भी हमारे सारे स्टूडेंट हैं सब लोग क्या करेंगे, डोंगल लगाने से आपका मोबाइल फोन सिस्टम से क्या हो जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा। जब कनेक्ट हो जाएगा तो आप उसके माध्यम से मोबाइल फोन में सॉफ्टवेयर कर पाएंगे। सबसे पहली बात, जो MediaTek का जो सॉफ्टवेयर है उस सॉफ्टवेयर को ओपन करेंगे। अगर आप अपनी स्क्रीन में देखेंगे तो MediaTek का सॉफ्टवेयर कहाँ पर है, आप ऊपर से नीचे तक के जितने भी सारे सब चीज़ों को ओपन करेंगे, यहाँ पर सैमसंग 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 सब जगह दिखाई दे रहा है, लेकिन MediaTek का सॉफ्टवेयर हमारी स्क्रीन में नहीं दिखाई दे रहा है। या तो MediaTek का सॉफ्टवेयर को हम लोग डाउनलोड कर लेंगे, अगर डाउनलोड करने के बाद नहीं होता तो हम लोग इसको कंप्यूटर से डाउनलोड करेंगे। अब देखेंगे MediaTek का सॉफ्टवेयर नहीं है तो हम लोग सबसे पहली बात इसको देखेंगे, हमारे UMT support के अंदर कहीं सॉफ्टवेयर पड़ा हुआ है नहीं है दोस्तों। तो हम लोग क्या करेंगे, मेरे पास पेन ड्राइव है, मैं पेन ड्राइव में जितने सारे सॉफ्टवेयर हैं सॉफ्टवेयर को मैं इजीली स्टोर करके रखता हूं, ताकि हमको जब ज़रूरत पड़ जाए, अगर कभी हमारी स्क्रीन से ख़त्म हो जाता है तो हम लोग उसको दोबारा डाल सकते हैं। तो MediaTek का सॉफ्टवेयर ना होने की वजह से हमने कंप्यूटर ओपन किया। ये मेरी पेन ड्राइव है, पेन ड्राइव को हमने ओपन किया। पेन ड्राइव के अंदर मेरे MediaTek का सॉफ्टवेयर ये पड़ा हुआ है ऑलरेडी। हम इस सॉफ्टवेयर को कॉपी करके हम अपने डेस्कटॉप में पेस्ट कर देंगे। ये देखिए हमारा सॉफ्टवेयर आ चुका है। इस सॉफ्टवेयर को आप क्या करेंगे, एक्सट्रैक्ट here करेंगे। इस सॉफ्टवेयर को आप गूगल के माध्यम से भी डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन डाउनलोड करने में आपका नेट का स्पीड का खर्चा होगा, डाटा लगेगा, समय लगेगा, लेकिन मैंने ऑलरेडी पहले से डाउनलोड करके रखा है, आप भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड के ऊपर मैंने बहुत पहले वीडियो बना के दे रखा है, आप चाहो तो उन वीडियो को देख सकते हो। उस वीडियो के माध्यम से मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर कैसे डालोगे उनका तरीका भी समझ सकते हो। लेकिन आज दोस्तों जो हमारा टॉपिक होने वाला है, MediaTek CPU को मैं कवर करने वाला हूँ और मैं आपको इस चीज़ के ऊपर अच्छे से आपको समझाने वाला हूँ।
<coughs> इन सब चीज़ों के ऊपर मैं आपको बारीकली एक एक करके स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ। आप वीडियो के माध्यम से काफ़ी कुछ सीख रहे हैं और सीखने के बाद उनको अमल करें, उनके माध्यम से मोबाइल फ़ोन को ठीक करें। ये हमारा MediaTek का पूरा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाएगा। इसमें एक एक करके कई सारे फंक्शन आते हैं, उनको सबको सिलेक्ट करना है। सबको सिलेक्ट करने के बाद स्टेप बाय स्टेप क्या कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप इंस्टॉल करेंगे, कैंसिल करेंगे, अगर आप देखेंगे तो आपकी स्क्रीन में कहीं भी MediaTek का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होकर के आ जाएगा। उसके लिए आप देखेंगे तो ये MediaTek का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होकर के आ गया। इस सॉफ्टवेयर को हम लोग ओपन करेंगे, येस करेंगे। जैसे येस करेंगे तो येस करते ही हमारी स्क्रीन में ये MediaTek का UMT का सॉफ्टवेयर खुल जाएगा। जब UMT का सॉफ्टवेयर खुल जाएगा तो इसी सॉफ्टवेयर के माध्यम से जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं आप उस मोबाइल फ़ोन की फ्लैशिंग कर सकते हैं, अनलॉकिंग कर सकते हैं, पैटर्न लॉक तोड़ सकते हैं, मोबाइल फ़ोन को फॉर्मेट कर सकते हैं, मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर डाल सकते हैं, या मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर से संबंधित जो भी सारी समस्याएं आती हैं सारी समस्याओं को इसके माध्यम से आप ठीक कर सकते हैं। चलिए एग्री, ये हमारा सॉफ्टवेयर खुल गया है। अब हमने आपको बताया था कि MediaTek मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर डालने के लिए, फ्लैशिंग करने के लिए आपको फ्लैशिंग ट्यूटोरियल पे जाना पड़ेगा। सभी लोगों को प्रॉपर दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा है? अगर किसी को कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई दिक्कत आ रही है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, समझ सकते हैं। अगर यहाँ सॉफ्टवेयर में जाएंगे तो यहाँ पर ये फ्लैशिंग का ऑप्शन आता है, तो फ्लैशिंग वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे। फ्लैशिंग वाले ऑप्शन में क्लिक करने पर यहाँ पर देखिए scatter file, OFP file, Tarzan file का ऑप्शन आता है। तो OFP file जो होती है ओप्पो रियलमी के मोबाइल फ़ोन में आती है। स्कैटर फाइल जो होती है वो हमारे MediaTek CPU को फ्लैश करने के काम में आती है। तो हम लोग स्कैटर फाइल को सिलेक्ट कर लेंगे। जब स्कैटर फाइल को सिलेक्ट कर लेंगे तो स्कैटर फाइल को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर 3 डॉट का ऑप्शन आता है, ये सेटिंग की तरह खुलता है। यहाँ पर ओपन करेंगे तो आपका कंप्यूटर की स्क्रीन खुल जाएगी। जब आपके कंप्यूटर की स्क्रीन खुल जाएगी तो आप कंप्यूटर स्क्रीन खुलने के बाद आप इसी सॉफ्टवेयर में आप क्या करेंगे, जाएंगे और यहाँ पर डेस्कटॉप के अंदर जाएंगे। डेस्कटॉप के अंदर देखेंगे मेरे पास जो MediaTek CPU को जो फाइल को मैंने रखा हुआ है उस फाइल में आप जाकर के ओपन करेंगे। ये देखिए टेक्नो स्पार्गो, इस फाइल को हमने ओपन किया। इसके अंदर ऑलरेडी बहुत सारी 75 फाइलें थी, लेकिन वो 75 फाइलें दिखाई नहीं दे रही हैं, सिर्फ हमारी empty.scatter file ही दिखाई देती है। आप उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद जैसे आप ओपन करेंगे, ओपन करते ही देखिए सारी इन्फॉर्मेशन आ गई, जितनी भी सारी फाइलें हैं ये सारी फाइलें आ गई। और सारी फाइलें आने के बाद आप मोबाइल फ़ोन में क्या कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं। राइट करने के बाद जैसे राइट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर हमारा सॉफ्टवेयर चलेगा। सॉफ्टवेयर चलने के बाद अब आपको सिर्फ एक काम करना है, वेटिंग फॉर डिवाइस कनेक्टेड। अब आपको प्लस माइनस दबाना है। प्लस माइनस दबाने के बाद मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट कर देना है। जैसे प्लस माइनस दबाने के बाद मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट कर देंगे, आपका मोबाइल फ़ोन यहाँ पर लिख के आएगा mobile phone connected, groom mode, COM3, इस तरीके से कनेक्ट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन की जो फाइल है वो मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉलेशन आपका चालू हो जाएगा। इस तरीके से जितने भी मोबाइल फ़ोन आते हैं सभी मोबाइल फ़ोन के अंदर आप MediaTek CPU के फाइल को आप फ़्लैश कर सकते हैं। अगर फाइल फ़्लैश करने के बाद आपका मोबाइल फ़ोन नहीं ठीक होता तो फिर आप इस फाइल को दोबारा आप कोई न्यू फाइल को डाउनलोड करके भी आप फ़्लैश कर सकते हैं। इस तरीके से जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं सभी मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर करने का तरीका होता है या मोबाइल फ़ोन के अंदर फ्लैशिंग करने का तरीका होता है।
तो ये दोस्तों मैंने आपको बताया है कि MediaTek CPU के मोबाइल फ़ोन को आप कैसे फ्लैशिंग करेंगे, उसका तरीका मैंने आपको बताया है। अब देखिए इसी फ़ोन को फ़्लैश करने के लिए मैं तुमको SP flash tool के माध्यम से बताता हूँ। जैसे अगर आप देखेंगे तो हमारे सिस्टम के अंदर पहले कहीं से भी SP flash tool पड़ा हुआ है। SP flash tool, SP flash tool, ये देखिए आप लोगों को SP flash tool दिखाई दे रहा है। ये देखिए हमारा फ़्लैश टूल आ जाएगा। इस फ़्लैश टूल को ओपन करेंगे। जैसे फ़्लैश टूल को ओपन करेंगे, येस करेंगे, आपकी स्क्रीन में फ़्लैश टूल खुल करके आ जाएगा। ये फ़्लैश टूल खुल जाएगा। फ़्लैश टूल खुलने के बाद यहाँ पर download agent scatter file loading करने के लिए ऑप्शन आएगा। आप चूज स्कैटर फाइल में जाएंगे, उसके बाद डेस्कटॉप में जाएंगे। डेस्कटॉप के अंदर जो हमारे जो BB4K करके मैंने जो फाइल मैंने आपको सेव कर रखी है, टेक्नो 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 फाइल कहाँ पर है, फाइल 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 फाइल, ये फाइल आ गई टेक्नो स्पार्गो। ये फाइल को हमने ओपन किया, इसके अंदर एंड्रॉयड mt.scatter है। इस फाइल को लेंगे। जैसे फाइल को लेंगे, फाइल के अंदर प्रोसेसिंग होगी, पूरी फाइल हमारी लोड हो रही है। यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। ओके, अब ये देखो हमारा टूल फाइल को नहीं सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि ये कह रहा है कि ये लेटेस्ट टूल नहीं है। अगर लेटेस्ट टूल नहीं है तो दोस्तों हमको क्या करना पड़ेगा, लेटेस्ट टूल को डाउनलोड करना पड़ेगा। लेटेस्ट टूल को डाउनलोड करने के लिए हम लोगों को क्या करना है, क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद अपना गूगल खोलना है। गूगल खोलने के बाद गूगल में जाएंगे, गूगल में टाइप करेंगे, गूगल में लिखेंगे SP flash tool, SP flash tool, SP flash tool करके लिखेंगे। SP flash tool हमारा ओपन हो जाएगा। SP flash download करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप नीचे जाएंगे तो देखिए डाउनलोड करने के लिए आ जाएगा। जो आपका लेटेस्ट होगा आप उसको डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ पर देखिए इसका जो यूज पासवर्ड, इसका जो पासवर्ड है spflashtool.com, ये इसका पासवर्ड है। इस पासवर्ड को आप यहाँ से कॉपी कर लीजिए। उसके बाद जो लेटेस्ट टूल है इस टूल को आप डाउनलोड कर लीजिए। जैसे टूल को डाउनलोड करेंगे तो टूल आपका डाउनलोड होना चालू हो गया है। बहुत छोटा सा टूल होता है, आप तुरंत डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद इस टूल को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से कट कर लेंगे। कट करने के बाद मिनिमाइज़ किया, सॉफ्टवेयर को मिनिमाइज़ किया। इस टूल को हम लोगों ने डेस्कटॉप में पेस्ट किया। डेस्कटॉप में पेस्ट करने के बाद राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट here करेंगे। एक्सट्रैक्ट here करते समय पासवर्ड मांगेगा, उस पासवर्ड को मैं वहीं से साइड से कॉपी करके लाया था। Control V नहीं आ रहा है तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे SP flashtool.com ऐसा लिखेंगे, आप उसको ओके करेंगे। ये फाइल एक्सट्रैक्ट होना चालू हो गई है। ये फ़्लैश टूल हमारा खुल गया है। फ़्लैश टूल खुलने के बाद फ़्लैश टूल को ओपन करेंगे। जैसे फ़्लैश टूल ओपन करेंगे तो फ़्लैश टूल आपकी स्क्रीन में खुल के आ जाएगा। अब देखिए फाइल फ़्लैश करने का तरीका क्या है, सेम उसी तरीके से स्कैटर फाइल लोडिंग। आप चूज़ फाइल में जाएंगे, चूज़ फाइल के बाद आप अपने डेस्कटॉप में चले जाएंगे। डेस्कटॉप के अंदर जहां पर आपकी मोबाइल फ़ोन की फ़ाइल रखी हुई है उस फाइल को आप क्या करेंगे, लोड करेंगे। कैसे लोड करेंगे देखिए मैं आपको लोड करके दिखाता हूँ। पहली बात तो मेरी टेक्नो की फ़ाइल कहाँ पर है वो मिल जाए मिल जाए मिल जाए। ये देखिए ये फाइल है, इस फाइल को हमने ओपन किया है। Android empty.scatter file है, इस फाइल को हमने सिलेक्ट कर लिया। ये फाइल हमारी लोड हो रही है। पूरा फाइल को लोड हम 2 GB 3 GB की फाइल होता है, ये फाइल हमारा यहाँ पर लोड होता है। जैसे देखिए ये फाइल हमारा लोड हो गया। जबकि आप पहले देखेंगे तो पहले फाइल हमारा इसलिए नहीं लोड हो पा रहा था क्योंकि टूल वर्जन जो होता है वो हमारा मैच नहीं कर रहा था। जब टूल वर्जन मैच नहीं कर रहा था जिसके कारण से फाइल हमारा लोड नहीं हो रहा था। तो यहाँ पर आप ले लेंगे। यहाँ पर फ्लैशिंग करने के लिए दोस्तों आपको इस बात का जरूर ध्यान देना है। यहाँ पर डाउनलोड में जाएंगे, यहाँ पर फॉर्मेट अपग्रेड ओनली को नहीं सिलेक्ट करेंगे, सिर्फ ओनली डाउनलोड को सिलेक्ट कर लेंगे। अगर यहाँ पर आप फॉर्मेट डाउनलोड को सिलेक्ट कर लेते हैं तो आपका मोबाइल फ़ोन फॉर्मेट भी हो जाएगा, लॉक भी खुल जाएगा, लेकिन इससे मोबाइल फ़ोन में IMEI number भी चला जाता है। IMEI number जाने के बाद फिर आपके मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क नहीं आएंगे। तो इसलिए सिर्फ आप डाउनलोड ओनली को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे। ये सॉफ्टवेयर थोड़ा सा हाईलाइट सा हो जाएगा। अब आपको प्लस माइनस बटन दबा के डाटा केबल को लगा देंगे, फिर आपके मोबाइल फ़ोन में यहाँ पर फ्लैशिंग आपकी चालू हो जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों जितने भी SP flash tool के माध्यम से आप MediaTek CPU के मोबाइल फ़ोन को आप फ्लैशिंग कर सकते हैं, या आपके एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन आते हैं UMT tool के माध्यम से भी मोबाइल फ़ोन को फ्लैशिंग कर सकते हैं। तो जितने भी सारे ऐसे लोग हैं जो हमारी वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो के माध्यम से सीख रहे हैं, तो ये सर वीडियो ट्यूटोरियल मेरा बताने का मतलब यही है कि हम आपको कुछ सिखा पाएँ, कुछ बेहतर सिखा पाएँ, कुछ आपको नॉलेज दे पाएँ सॉफ्टवेयर के माध्यम से। जो ऐसे लोग हैं जो मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर तो रिपेयरिंग कर रहे हैं लेकिन उनको यही नहीं पता कौन सा टूल में कौन सा फाइल कैसे लोड किया जाता है, मोबाइल फ़ोन के अंदर CPU को पहचान कैसे करी जाती है, मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर कैसे डाला जाता है, मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर डालने का कॉन्सेप्ट क्या होता है। जब तक ये सारी बातें नहीं पता होंगी तब तक हम कंप्लीट मोबाइल फ़ोन को रिपेयर नहीं कर सकते, हम कभी भी मोबाइल फ़ोन को अच्छी तरीके से बना नहीं सकते। तो दोस्त आज की वीडियो में इतना ही, फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर और नेक्स्ट टॉपिक पे। और आज के टॉपिक में मैंने MediaTek CPU को मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर डालने का तरीका समझाया। इसी तरीके से हम लोग दोस्तों क्लास में ट्रेनिंग देते हैं, मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग कोर्स को समझाते हैं, मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग कोर्स को सिखाते हैं। और आप भी दोस्तों जब मेरे पास मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग सीखने के लिए आएंगे तो आप ए से लेकर जेड तक जितने भी मोबाइल फ़ोन आते हैं आप उस मोबाइल फ़ोन के अंदर सॉफ्टवेयर कैसे डालेंगे, मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर डालने का तरीका क्या होता है, मोबाइल फ़ोन में से लॉक तोड़ने का तरीका क्या होता है, मोबाइल फ़ोन में टच ग्लास कॉम्बो कैसे चेंज किए जाते हैं, मोबाइल फ़ोन में IC कैसे डाली जाती है, या ए से लेकर जेड तक जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं सभी मोबाइल फ़ोन को रिपेयरिंग करने का तरीका सिखाया जाता है। आज दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम लोग जो आपको मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का जो कोर्स सिखाते हैं, इस मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग कोर्स का हमारा सिखाने का कॉन्सेप्ट क्या है कि हम आपको मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कोर्स जो होता है किस तरीके से किस वे में आपको सिखा पाते हैं। जितने भी सारे हमारे नए लोग हैं जो मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग सीखने के लिए आना चाहते हैं या मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग कोर्स को करना चाहते हैं, तो हम लोग कोर्स को सिखाने का तरीका क्या होता है। सबसे पहली बात क्या है, इस कोर्स को मैंने सिखाने के लिए दो अलग अलग हिस्सों में बांट रखा है। एक एरिया आता है हार्डवेयर आता है, दूसरा एरिया हमारा क्या होता है, सॉफ्टवेयर आता है। हार्डवेयर के माध्यम से मोबाइल फ़ोन में जितनी सारी फिजिकली जो प्रॉब्लम आती है उन सारी प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे उनका तरीका हम सिखाते हैं। सॉफ्टवेयर के माध्यम से कोई भी मोबाइल फ़ोन में अनलॉकिंग, फ्लैशिंग जो ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं उनका तरीका हम लोग सिखाते हैं। हार्डवेयर जो होते हैं, इस हार्डवेयर के हमारे अगर आप देखेंगे तो इसके अलग अलग हम लोगों ने सर जी 3 से 4 पार्ट बना रखे हैं। सबसे पहला पार्ट जो होता है जिसको हम लोग बोलते हैं प्रैक्टिकल। इस प्रैक्टिकल को हम लोग हैंड स्किल भी बोलते हैं। हैंड स्किल का मतलब होता है हमारा हाथ साफ हो जाना चाहिए और हमारा काम करने का तरीका पता होना चाहिए। क्योंकि सर मैं इस लाइन में पिछले 18-19 साल से मोबाइल फ़ोन के लाइन में सर जी मैं ट्रेनिंग दे रहा हूँ, तो मेरा सिखाने का मतलब यही है कि अगर किसी बंदे का अगर हाथ परफेक्ट है नहीं है तो उसको काम करने में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आएगी। क्योंकि अगर किसी काम को हम बेहतर अच्छी तरीके से सीख जाते हैं और नहीं कर पाते तो भी मेरा सिखाने का और सीखने का आपका कोई खास फ़ायदा नहीं रहता। तो सबसे पहली बात, हमारा प्रैक्टिकल मजबूत होना चाहिए, हमारा हैंड स्किल स्ट्रांग होना चाहिए। अच्छा, हैंड स्किल में क्या चीज़ें आती हैं, जैसे आप कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है ठीक होने के लिए, मदरबोर्ड आता है रिपेयर होने के लिए, बोर्ड आता है ठीक होने के लिए, तो आप मदरबोर्ड के अंदर क्या कर सकते हैं, जितने भी सारे सॉकेट लगे होते हैं, चार्जिंग कनेक्टर लगे होते हैं, डिस्प्ले लगे होते हैं, काम्बो लगा होता है, ग्लास लगा होता है, स्क्रीन लगा होता है, इन सब चीज़ों को ईजिली वे में आप चेंज कर सकते हैं। मोबाइल फ़ोन में चार्जिंग सॉकेट डाल सकते हैं, स्पीकर माइक रिंगर डाल सकते हैं, मोबाइल फ़ोन में रजिस्टर कैपेसिटर कंपोनेंट जो लगे होते हैं उनको चेंज कर सकते हैं, यूआई जैक लगे हुए हैं, एलसीडी जैक लगे हैं, कनेक्टर्स लगे हुए हैं, उनको आप इजीली तरीके से चेंज कर सकते हैं। मोबाइल फ़ोन में आईसीओ को रिवॉल्व करके डाल सकते हैं, सीपीयू को चेंज कर सकते हैं, पेस्टेड आईसीयू को चेंज कर सकते हैं, डबल डेकर सीपीयू को चेंज कर सकते हैं। तो ये सारा चीज़ हमारा हैंड स्किल में आ जाता है। उसके बाद दूसरा कॉन्सेप्ट हम लोग सीखते हैं बेसिक। बेसिक का मतलब होता है पीसीबी का चेकिंग। पीसीबी का चेकिंग का मतलब होता है कि आपके पास कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है, उस मोबाइल फ़ोन के अंदर मदरबोर्ड को कैसे चेक करते हैं। जो हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर जो बोर्ड लगा होता है, पीसीबी बोर्ड लगा होता है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये जो मदरबोर्ड लगा, इस मदरबोर्ड को आप कैसे चेक करेंगे, क्योंकि मोबाइल फ़ोन के रिपेयरिंग के लाइन में हमारे मोबाइल फ़ोन की मेन आत्मा यही है, जो भी रिपेयरिंग करना होता है सब इसी को रिपेयरिंग करना होता है। तो इस हम लोग मदरबोर्ड को कैसे रिपेयर करते हैं, मदरबोर्ड के अंदर कितने पार्ट्स लगे होते हैं, कितने कंपोनेंट्स लगे होते हैं, रजिस्टर, कैपेसिटर, कॉइल, डायोड क्या होता है, ट्रांजिस्टर क्या होते हैं, टेस्टिंग क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स के कंपोनेंट्स क्या होते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में जो हम लोग सीखेंगे वो हम लोग इसी बेसिक टेस्टिंग में सीखते हैं। उसके बाद फिर हम लोग सीखते हैं ट्रेसिंग।
ट्रेसिंग का मतलब होता है मोबाइल फ़ोन में फॉल्ट फाइंडिंग करना। अगर आपके पास कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है, उस मोबाइल फ़ोन में फॉल्ट कैसे डायग्नोस करते हैं, आपको कंपोनेंट चेक करना आ गया, आपको निकालना लगाना आ गया। अब आपको बात आती है कि हमारे पास कोई भी मदरबोर्ड ठीक होने के लिए आता है, उस मदरबोर्ड के अंदर चार्जिंग नहीं हो रही है, मोबाइल फ़ोन में स्पीकर रिंगर माइक नहीं काम कर रहा है, मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क नहीं काम कर रहा है, मोबाइल फ़ोन में टच नहीं काम कर रहा है, मोबाइल फ़ोन में ग्राफिक नहीं रहा, लाइट नहीं काम कर रहा है, सेट डेड हो गया, वाटर डैमेज हो गया, शॉर्टिंग हो गई, सप्लाई सर्किट ब्रेक हो गए, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम्स आती हैं या हैंडसेट के अंदर जितने भी हार्डवेयर से रिलेटेड सारे इश्यूज आते हैं, मैसेजेस आते हैं, not charging, error, temperature low, thermistor, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। उन सब चीज़ों को हम लोग ट्रेसिंग क्लास में सीखते हैं। ट्रेसिंग क्लास में फॉल्ट ठीक करने के सजी में 3 से 4 तक रास्ते होते हैं, जिन अलग अलग रास्तों से आपको फॉल्ट को समझाता हूँ। सबसे पहला रास्ता होता है कि मोबाइल फ़ोन में बेसिक ट्रैक को चेक कैसे किया जाता है, मोबाइल फ़ोन के अंदर जो सप्लाई सर्किट होता है वो काम कैसे करता है, जितने भी मोबाइल फ़ोन के अंदर सेक्शन होते हैं वो सारे सेक्शन आपस में वर्किंग कैसे करते हैं, कौन से सेक्शन को कितना वोल्टेज कैसे जाता है, कौन सी सिग्नल लाइन होती है, कौन सी सप्लाई लाइन होती है, कौन सी हमारे मोबाइल फ़ोन को चलाने के लिए कंट्रोलिंग लाइन होती है, इन सब चीज़ों को हम लोग चेक करते हैं। बोर्नियो सेमेटिक के माध्यम से मोबाइल फ़ोन को फॉल्ट को ट्रेस करते हैं। ये सारा सब कुछ हम लोग ट्रेसिंग में सीखते हैं। उसके बाद फिर हम लोग अगला पार्ट जो हम लोग सीखते हैं वो हमारा सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो जाता है। सॉफ्टवेयर में हम लोग मोबाइल फ़ोन में अनलॉकिंग करना सीखते हैं। अनलॉकिंग का मतलब होता है pin pattern, password, FRP, जितने भी सारे लॉक होते हैं उन सबको तोड़ना सीखते हैं। मोबाइल फ़ोन के अंदर फ्लैशिंग करना सीखते हैं। फ्लैशिंग करने का मतलब होता है मोबाइल फ़ोन में मोटी भाषा में नया सॉफ्टवेयर डालना। जब ये सारा सब कुछ करना आ जाता है तो फिर हम लोग अगला सीखते हैं MMC IC को प्रोग्राम करना। MMC IC को आप प्रोग्रामिंग कैसे करते हैं उसका तरीका हम लोग सीखते हैं। इस तरीके से जितने भी सारे हमारे स्टूडेंट होते हैं जब इतना सारा टॉपिक सीख जाते हैं उसके बाद फिर वो लोग मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग करते हैं। मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का मतलब होता है पहले हम लोग उनको कॉन्सेप्ट सिखा देते हैं, फिर हमारे पास इस तरीके से बहुत सारे मार्केट से मोबाइल फ़ोन ठीक होने के लिए आते रहते हैं। जब बच्चे सीख जाते हैं तो उनसे कम से कम हम मोबाइल फ़ोन बनवाते हैं कि इस मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहा है, इस मोबाइल फ़ोन डेड हो गया है, इस मोबाइल फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग हो गई, इस मोबाइल फ़ोन के अंदर पैटर्न लॉक लगा है, इस मोबाइल फ़ोन के अंदर FRP lock लगा है। इस तरीके से जितने भी सारी प्रॉब्लम, सारे इशूज आते हैं वो हम उनको देते हैं ठीक करने के लिए। वो लोग मोबाइल फ़ोन में फॉल्ट को फाइंड करते हैं, मोबाइल फ़ोन को ठीक करते हैं। यहाँ पर बहुत सारे शॉपकीपर, दुकान वाले सारे लोग कनेक्टेड हैं, तो यहाँ पर जब फ़ोन बनवाने के लिए आते हैं तो जितने भी सारे हमारे स्टूडेंट होते हैं जब मोबाइल फ़ोन बनाते हैं तो उनको सीखने का, नए स्टूडेंट के लिए सीखने का मौका मिलता है। प्लस जो हमारे बच्चे होते हैं उनको काम करने का मौका मिलता है। और जितने भी सारे अदर लोग हैं जिनको मोबाइल फ़ोन ठीक कराने के लिए आते हैं तो उनको मोबाइल फ़ोन दोस्तों फ्री में मोबाइल फ़ोन ठीक होता है, उसका कोई पैसा कोई चार्जेस नहीं लगता। तो इस तरीके से सर हम आपको मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कॉन्सेप्ट सिखा पाते हैं। और जब आप आएंगे तो इन सारी बातों को लाइव देखेंगे, प्रैक्टिकली देखेंगे, मोबाइल फ़ोन को ठीक करते हुए देखेंगे, ये जो ट्रेनिंग सेंटर पड़ता है ये कानपुर सागर मार्केट में है। कानपुर सागर मार्केट जो कानपुर रेलवे स्टेशन के जस्ट नज़दीक है, मात्र 300, 400, 500 मीटर की दूरी पर है। वॉकिंग डिस्टेंस है, आप पैदल आ सकते हैं, जा सकते हैं और यहाँ पर आ करके पूरा कंप्लीट कोर्स सीख सकते हैं। सबसे पहली बात मैं आपको कहना चाहता हूँ उन स्टूडेंट के लिए जो स्टूडेंट हमारे बेरोजगार हैं, जो लोग आज मोबाइल फ़ोन को लाइन में कुछ करना चाहते हैं, या वो किसी भी लाइन में जॉब कर रहे हैं लेकिन उनको अच्छा सेटअप नहीं मिल पा रहा, या वो अपने मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के लाइन में अपना बिजनेस सेटअप बनाना चाहते हैं, या मोबाइल फ़ोन के लाइन में अगर देखना चाहते हैं, तो इस लाइन में दोस्त कैरियर, फ्यूचर, हमारी जॉब सिक्योरिटी, हमारे काम करने का तरीका, वर्किंग स्टाइल, प्रोफेशनल, सब चीज़ हमारा सुरक्षित है। क्योंकि मोबाइल फ़ोन ऐसा, आप हाथ दिल पे हाथ रख के देख लेना कि सर इसका कभी फ्यूचर ख़त्म नहीं होने वाला, दिन पर दिन बढ़ता चला जा रहा है। हर एक आदमी मोबाइल फ़ोन पे डिपेंड होता चला जा रहा है और ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो मोबाइल फ़ोन सर जिसके अंदर फीचर्स ना हो, इस गैजेट्स के अंदर फीचर ना हो। इस डिवाइस ने सब लोगों को अगर जोड़ा है, कनेक्टिविटी के साधन बनाया है, तो सब लोग अगर देखा जाए तो आज के समय पर अगर सबसे ज़्यादा अगर कोई जितने भी सारे गैजेट्स होते हैं, mobile phone, laptop, TV, electronics उपकरण, बहुत सारे गैजेट्स आते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो गैजेट से आदमी मोहब्बत करता है तो वो मोबाइल फ़ोन है। तो जाहिर सी बात है इसके सबसे ज़्यादा यूज है, रिपेयरिंग का क्रेज है। अगर ख़राब हो जाएगा तो लोग उसको रिपेयर कराएंगे, तो आप लोग भी सीख करके एक अच्छा फ्यूचर क्रिएट कर सकते हो और मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के बिजनेस में अच्छा काम कर सकते हो। इस बिजनेस को करने के लिए कोई लंबा चौड़ा खर्चा नहीं आता, मात्र 40 से 50 हज़ार रुपये लगता है और आप अपना बिजनेस स्टार्टअप कर सकते हैं। सीखने में 20, 22, 25 हज़ार रुपये फीस लगती है और आप पूरा कंप्लीट सीख करके जा सकते हैं और अपना काम कर सकते हैं। तो दोस्तों बाकी और भी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो तो हमारे नीचे स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, 6391711711, 6391211211। इसमें किसी नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, दिन में क्लास चलते हुए देख सकते हैं। और अगर आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग कोर्स को सीखना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो सर डेमो क्लास के लिए हमारी रोज़ 10 बजे से लेकर 12 बजे तक लाइव क्लास चलती है। आप सारे लोग लाइव क्लास में आएँ, लाइव क्लास देखें, उसमें आप देख पाएंगे कि मैं किस तरीके से ट्रेनिंग देता हूँ, कैसे मैं सिखाता हूँ, कैसे हमारे बच्चे मोबाइल फ़ोन में ग्लास चेंज करते हैं, कैसे कॉम्बो चेंज करते हैं, कैसे यूआई चेंज करते हैं, कैसे मदरबोर्ड के अंदर रिपेयरिंग करते हैं, ये सारा लाइव होते हुए देख सकते हैं। जब सारा दोस्तों लाइव होते हुए देख सकते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम की बात ही नहीं। आप आएंगे तो 100% दोस्त मेरा वादा है कि आप सीख के ही जाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो में बने रहने के लिए thank you, और फिर हम लोग मिलते हैं नए वीडियो पर नए टॉपिक पर।